हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे mutual funds और उससे एसोसिएटेड NAV के बारे में। बहुत ही सरल भाषा में फ्रेंड्स मैं आपको Mutual Fund क्या होता है और ये NAV क्या होता है इसके बारे में समझाऊँगा। तो फ्रेंड, जैसे कि आप जानते हैं कि Mutual Fund एक बहुत ही फेमस इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट बन चुका है आज के दिन में, और Mutual funds के अंदर तरह-तरह की स्कीम्स आ रही हैं जहां पर कि लोग sip या लमसम, लमसम के माध्यम से invest करते हैं। बट ये Mutual Fund एग्जैक्टली होता क्या है, एक बेसिक कंसेप्ट हम पहले समझते हैं। मान लीजिए कि अगर पांच फ्रेंड्स हैं और हर कोई अपना अपना पैसा एक जगह पर आकर पूल करता है, यानी एक जगह पर आकर पैसा जमा करता है और किसी छठवें इंसान को दे देता है उस पैसे को कहीं और invest कर कर बढ़ाने के लिए। फिर वो छठवां इंसान जो है वो सारे के सारे पैसे जो है वो कहीं ना कहीं invest करता है। उसमें एक तो घाटा भी हो सकता है या फिर मुनाफा भी हो सकता है, और अगर मुनाफा होता है तो वो बाकी पांच लोगों को जिन्होंने कि अपने पैसे जमा किए हैं उनको उसी प्रपोर्शन में प्रॉफिट्स शेयर करता है, या अगर लॉस होता है तो सभी को लॉस होगा और जिस जिस प्रपोर्शन में जिसने जैसे जैसे invest किया है पैसा उस हिसाब से उसको लॉस होगा। ये एक बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है Mutual funds का। अब इसमें ये जो छठवां बंदा होता है ये एक्चुअल में Mutual Fund इंडस्ट्री में कौन होता है? ये जो बंदा होता है इसको फंड मैनेजर कहा जाता है और ये एक एएमसी का सैलरीड एम्प्लॉय होता है। एएमसी यानी asset management company. Asset management company का एम्प्लॉय जो होता है वो फंड मैनेजर होता है, जो कि Mutual Fund में जितने भी पैसे हैं, जितना भी उसका एयूएम है यानी एसेट्स अंडर मैनेजमेंट है, उसको वो मैनेज करता है। फिर वो उससे स्टॉक्स खरीद सकता है, उससे बॉन्ड्स खरीद सकता है या बाकी भी कुछ इंस्ट्रूमेंट्स डेट साइड या इक्विटी साइड के खरीद सकता है। अब सबसे में पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि कैसे शेयर market और Mutual funds ये दोनों चीज़ें अलग-अलग है, और ये सबसे बड़ा मिसकंसेप्शन है आज के डेट में market के अंदर investors के बीच में कि वो डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते शेयर market क्या है और Mutual Fund क्या है, क्योंकि दोनों के अंदर बहुत सारी similarities है और बहुत सारी चीज़ें ऐसे भी हैं जो कि इनके अंदर सिमिलर नहीं है। Mutual Fund के अंदर कुछ अलग वे से वर्किंग होता है, शेयर market के अंदर कुछ अलग वे से वर्किंग होता है। काफ़ी सारे Mutual funds शेयर market के ऊपर डिपेंड करते हैं, लेकिन बहुत कम लोग ये जानते हैं कि बहुत सारे Mutual funds ऐसे भी हैं जिसके ऊपर की शेयर market का कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ता, वो शेयर market से बिल्कुल भी रिलेशन नहीं रखते हैं।
कुछ फंड्स होते हैं जो अगर शेयर market मान लो कल को बहुत ही मान लो अगर शेयर market डूब जाता है तो उनके mutual funds भी डूबेंगे, लेकिन कुछ फंड्स ऐसे हैं जिसके अंदर कुछ भी फर्क नहीं दिखेगा। अगर शेयर market डूबता भी है तो भी वो जो फंड्स हैं वो जैसे के तैसे रहेंगे, क्योंकि उसमें शेयर market का कुछ भी कंपोनेंट नहीं लिया गया है। तो फ्रेंड्स, ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि इक्विटी Mutual Fund जो है वो शेयर market से रिलेशन रखते हैं और डेट Mutual Fund जो है वो शेयर market से रिलेशन नहीं रखते हैं। ये इक्विटी और डेट के बारे में हम आने वाले वीडियोस में विस्तार में बात ज़रूर करेंगे, बट फिलहाल के लिए आप ये समझ लीजिए कि हर एक Mutual Fund जो है वो शेयर market से रिलेशन नहीं रखता है। Mutual Fund कंपनीज की स्थापना जो हुई थी वो सबसे पहले हुई थी 1963 में इंडिया में, जबकि यूटीआई एक कंपनी थी गवर्नमेंट ने जो फॉर्म की थी, जिसका कि फुल फॉर्म था unit trust of India. UTI 1963 से स्टार्ट हुआ और 1987 तक वो एक मात्र कंपनी थी जिस पर कि जो कि Mutual Fund सेल कर सकती थी, यानी एएमसी जो थी वो उस समय में समय में वो एक ही थी यूटीआई। उसके बाद में काफ़ी सारी कंपनीज आने लगी 1990s में, 1987 के बाद, जैसे कि एसबीआई, जैसे कि पीएनबी, फिर आईसीआईसीआई, एचडीएफसी, ये सारी कंपनीज आने लगी और आज कम से कम 25 से 30 से भी ज़्यादा आज एएमसीज हैं इंडिया में, जिसमें कि अगर आप उसके एयूएम के हिसाब से अगर कैलकुलेट करें तो कुछ एएमसीज है जो बाकी एएमसीज से बेहतर कर रही है, जैसे कि HDFC mutual fund, ICICI AMC है, फिर एसबीआई है और निप्पॉन है, निप्पॉन इंडिया, ये सारी एएमसीज जो है, ये आदित्य बिरला भी एएमसी जो है वो एयूएम के हिसाब से काफ़ी ऊपर मानी जाती है। बाकी भी सारी एएमसीज हैं वो भी अच्छा ही काम कर रही है। हर एक एएमसी का कुछ ना कुछ यूनिक फैक्टर होता है उनके फंड्स के अंदर, उनके फंड मैनेजमेंट के अंदर। जैसे कि काफ़ी दूसरी एएमसीज है जिनका कि नाम है फ्रैंकलिन हो गया, डीएसपी है, फिर कैनरा रोबेको है। अब समझते हैं कि ये Mutual Fund में जब आप बाय या सेल करते हैं तो आप एग्जैक्टली कैसा ट्रांजैक्शन करते हैं। तो एक फिर से सिंपल एग्जांपल अगर मैं लूँ तो मान लीजिए अगर आपके पास सौ रुपये है और अगर आप market में जाकर के कोई भी आइटम खरीदते हैं जो कि बीस रुपीज़ पर केजी का है तो आप पाँच केजी वो आइटम का खरीद सकते हैं। उसी तरह से जब आप Mutual Fund खरीदते हैं तो मान लीजिए आप सौ रुपये invest कर रहे हैं Mutual Fund में और बीस रुपीज़ का भाव है, जिसको कि Mutual Fund के लैंग्वेज में NAV कहा जाता है, तो आपको अगर आप बीस रुपये के NAV से खरीदते हैं, सौ रुपये का अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप पाँच किलो यानी पाँच यूनिट्स ऑफ Mutual Fund खरीद सकते हैं। आपको पाँच यूनिट अलॉट होते हैं, आपके अकाउंट में पाँच यूनिट्स आते हैं।
कल को जाकर के NAV बढ़ती है या घटती है तो आपको उस प्रपोर्शन में मुनाफा हो सकता है या आपको लॉस भी हो सकता है। अब ये समझते हैं कि आप mutual funds क्यों खरीदते हैं, क्यों आप अपना सारा पैसा एक जगह पर जमा करते हैं और किसी और को देते हैं वो मैनेज करने के लिए। ये हम इसलिए करते हैं फ्रेंड्स क्योंकि वी एज नॉर्मल investors हमें उतनी जानकारी नहीं होती है market के बारे में कि आपको कौन से एसेट्स खरीदने चाहिए, कौन से बेचने चाहिए, market कंडीशन के हिसाब से आपको आपके इन्वेस्टमेंट्स कैसे रखने चाहिए। ये सारी चीज़ों की जानकारी एज अ नॉर्मल इन्वेस्टर आपको नहीं होती है, इसीलिए आप रिलाई करते हैं किसी फंड मैनेजर के ऊपर जो कि आपके लिए ये काम कर देता है। दूसरी चीज़, आपके पास इतना समय भी नहीं होता है क्योंकि हर कोई अपने काम में बिजी यूजुअली रहता है, इसीलिए इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर दिन भर ध्यान देने के लिए हमारे पास उतना समय भी नहीं होता है। इसलिए एक फंड हाउस यानी एक एएमसी ये काम बहुत अच्छे से कर सकती है क्योंकि उनके पास में वो सारे रिसोर्सेज होते हैं, वो सारा एक्सपर्टीज होता है जिससे कि वो आपके पैसे अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते। अब जानते हैं कि NAV यानी जिस भाव से आप mutual funds खरीदते हैं, ये NAV एग्जैक्टली होती क्या है। NAV यानी net asset value. Net asset value जो है वो कैलकुलेट की जाती है कुछ इस तरीके से। NAV is equal to the total assets of the fund minus the total liabilities of the fund divided by the total outstanding shares. अब इसको समझने की कोशिश करते हैं एक एग्जाम्पल लेकर। मान लीजिए कोई फंड है जिसमें जिसमें कि टोटल एसेट्स ऑफ सिक्योरिटीज जो है वो मान लीजिए सौ रुपए की है, हंड्रेड रुपीज की है। साथ ही में कुछ कैश है उस फंड फंड के अंदर में जो कि मान लीजिए पचास रुपए का है, हम जैसे एग्जांपल ले रहे हैं। और कुछ उस दिन का उसका प्रॉफिट हो गया हुआ होगा, मान लीजिए बीस रुपए का अगर हुआ है, तो टोटल जो एसेट्स हैं वो hundred plus fifty plus twenty यानी वन सेवेंटी के हो जाते हैं। और मान लीजिए कि वो फंड की कुछ लायबिलिटीज है, तो वो लायबिलिटीज अगर उसकी मान लीजिए सौ है और कुछ दस रुपए का अगर मान लीजिए उसका उस दिन का खर्चा है जो कि उसकी लायबिलिटी है, तो टोटल एक सौ दस हो गया। So total assets minus total liability जो है वो 170 minus 110 which is equal to 60 हो जाएगा। और मान लीजिए कि total outstanding shares in the market that is equal to 30, तो NAV जो है that will become 60 divided by 30 यानी दो, यानी उस फंड की NAV उस दिन के लिए दो रुपीस की हो जाएगी। ये एक जनरल एग्जांपल हमने लिया है NAV को समझने के लिए कि कैसे total assets minus liabilities divided by the total outstanding shares, इस फॉर्मूले से ये NAV निकाली जाती है। हालाँकि आपको ये NAV कैसे निकाली जाती है और हर एक फंड की NAV कैसे निकाली गई है उस दिन, ये सब जानने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है।
क्योंकि आपको डायरेक्टली NAV आप जिस भी पोर्टल से खरीद रहे हैं या डिस्ट्रीब्यूटर से खरीद रहे हैं वो आपको ये NAV डायरेक्टली बता सकते हैं। आपको इसके पीछे के कैलकुलेशंस जस्ट मैंने एक नॉलेज के तौर पर आपको एक्सप्लेन किए हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम सिर्फ Mutual Fund क्या है ये बहुत ही सरल भाषा में समझ रहे हैं। बहुत सारे टाइप्स ऑफ Mutual funds हैं जो कि हम आने वाले वीडियोस में समझेंगे। बहुत सारे तरीके हैं ये जानने के कि आपके लिए कौन सा Mutual Fund बेस्ट सूटेड है, ये जानने के काफ़ी सारे स्टडीज़ हैं जो कि हम आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे। ये सारे वीडियोस हम इसी प्लेलिस्ट में अपलोड करेंगे। एक दूसरी प्लेलिस्ट भी है इस चैनल के ऊपर जहां पर कि हम शेयर market के बारे में इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं और उसके ट्यूटोरियल्स वहां पर पब्लिश करते हैं। और इस प्लेलिस्ट में हम Mutual funds के बारे में ऐसे ही वीडियोस बनाते जाएंगे स्टेप बाय स्टेप। मैं इस वीडियो में और ज़्यादा जानकारी आपको नहीं देना चाहता क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप जाना चाहता हूं, सो that आप भी कंफ्यूज ना हो और नेक्स्ट वीडियो देखने से पहले आप भी आपकी कुछ स्टडी कर लें। तो आने वाले वीडियोस में हम जानेंगे कि कैसे आपका एज, आपकी, आपका रिस्क एपेटाइट, आपका इन्वेस्टमेंट होराइजन, ये सारी चीज़ें जानकर आप खुद के लिए एक अच्छा Mutual Fund पोर्टफोलियो बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आपके सारे दोस्तों में और रिलेटिव्स में शेयर कीजिए जो भी Mutual funds में invest करते हैं या जो भी Mutual funds को समझना चाहते हैं और फ्यूचर में अगर invest करना चाहे तो वो इन सारी चीज़ों को जानकर एक अच्छा डिसीजन ले सकते हैं। साथ ही में अगर आपके कुछ कंसेप्ट्स क्लियर अभी भी नहीं हुए होंगे basics को लेकर Mutual Fund के, तो आप कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चंस डाल सकते हैं, हम उनका आंसर ब्रीफ में ज़रूर देंगे। और साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को एनेबल कीजिए, जिससे आपको आने वाले वीडियोस के बारे में इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिलती रहेगी दोस्तों। So friends, thank you for watching this video. Thank you.